नमस्कार। सो जैसा कि मैंने आपसे वादा किया था और मैं थोड़ा बिज़ी हो गया था कि मैं अब वापस आके आपको MBBS नेपाल का एक समराइज्ड Video बताऊंगा। वो आपने वीडियोस देखे थे मेरे जब मैं डिफरेंट यूनिवर्सिटीज़ में ट्रैवल कर रहा था। और देखिए, इससे पहले मैं फिर से क्लियर कर दूं कि नेपाल किसे जाना चाहिए और नहीं जाना चाहिए, या नेपाल as an MBBS option क्यों है। तो देखिए, हिस्टोरिकली तो इंडिया के बाद नेपाल लोग जाते ही हैं शुरू से ही, and it is as good as India. तो आप मान के चलिए कि जब हम MBBS Abroad करने बाहर जाते थे, और MBBS Abroad तभी जाते हैं जब हमें इंडिया में सीट नहीं मिलती या हमारे जितने मार्क्स हैं उसमें बहुत महंगी सीट मिल रही है, है ना। फिर खासकर अब्रॉड का हम जानते ही हैं, काफ़ी रूल्स धीरे धीरे चेंज हुए। 2017 में सबसे पहले नीट क्वालिफाई का रूल आया इंडिया गवर्नमेंट की तरफ से। उसके बाद 2018 नवंबर 2021 को बहुत बड़ा रूल आया कि जिसमें बड़े सारे नॉर्म्स आ गए, और सबसे बड़ा नॉर्म ये है कि आपको इंटर्नशिप वहाँ भी करनी है और यहाँ भी करनी है इंडिया में, जिससे कि आपका टेन्योर बढ़ गया पढ़ाई का। तो नेपाल जो कि पूरा ही इंडिया को कॉपी करता है, तो साढ़े चार साल आप वहाँ पढ़ते हो तो एक साल की इंटर्नशिप साढ़े पाँच साल आपको वहाँ लगेंगे, फिर एक साल इंडिया में इंटर्नशिप करनी पड़ेगी, तो आपकी MBBS एक साल बढ़ जाती है। फिर भी इसका टेन्योर शॉर्टेस्ट है among all MBBS abroad countries like Russia, Kazakhstan, Kyrgyzstan, Uzbekistan, Georgia, China. अब मैं जानबूझ के यूक्रेन का नाम नहीं ले रहा और फिलीपींस का नहीं ले रहा, जो कि मेरी बहुत फेवरेट हुआ करती थी, बट इस नए रूल आने के बाद बाद और फिलीपींस में का टेन्योर बहुत ज़्यादा बढ़ गया है, क्योंकि फिलीपींस में से साढ़े चार साल और एक साल के अलावा एक पहले भी एक साल का बीएस करना पड़ता है। और फिलीपींस इंग्लिश स्पीकिंग कंट्री था, तो नेपाल तो हमारा हिंदी स्पीकिंग कंट्री है, हिंदी एंड इंग्लिश। और जो मैंने आपको जैसे वीडियोस दिखाए थे, कुछ कॉलेज तो ऐसे हैं जो बिल्कुल इंडियंस चला रहे हैं, मणिपाल तो मणिपाल ग्रुप का ही है, तो ये सब नेपाल को एडवांटेजेस हैं। तो अगर ऐसी बात है तो शायद हमें ये Video भी क्यों बनाना पड़ रहा है, या नेपाल के एडमिशन के लिए तो लाइनें लगनी चाहिए। मतलब मैं बड़ा प्रैक्टिकली बोलूँ तो किसी भी कंसल्टेंट को या नेपाल एज ए कंट्री को मार्केटिंग क्यों करनी पड़ रही है, है ना। आपके सामने आएगा जो इतनी अच्छी ऑप्शन है, तो इंडिया में भी आप किसी प्राइवेट मेडिकल कॉलेज को भी मार्केटिंग करते देखोगे नहीं, उनके पास बच्चे अपने आप ही आ रहे हैं, मतलब बच्चों की लाइनें लगी हुई हैं। तो कारण बस यही है कि जब से नया रूल आया और तो नेपाल की जो फ़ीस है वो बाकी से ज़्यादा और इंडिया के बराबर होती है। सो जो नेपाल का टॉप कॉलेजेस हैं उसमें तो seventy five thousand dollar fees है, तो हॉस्टल मिला के आपको इकहत्तर बहत्तर पड़ जाता है, which is as good as जो इंडिया के कॉलेजेस हैं। तो फिर लोगों को लगता है कि हम इंडिया में ही पढ़ लें, एक साल तो बचा लें। तो उस वजह से नेपाल थोड़ा सा, जैसे बोलते हैं ना कि they have to do the marketing, otherwise दो साल पहले तो शायद आप कभी नेपाल का कोई Video भी नहीं बनाता था जैसे कि आप बाकी कंट्रीज़ के देखते थे। क्योंकि नेपाल में तो बच्चे, मुझे याद है 2000 कोविड से पहले तक, मतलब हम five five lakh rupees donation देते थे नेपाल में एडमिशन के लिए।
आप समझ रहे हो, वो भी एक दौर था। और अब ये है कि डोनेशन ही हमें देनी पड़ रही है और सिर्फ फ़ीस पे काम हो रहा है। सो जो जो ढाई तीन साल पहले डोनेशन देनी पड़ रही थी, अब बिना डोनेशन के आपको नेपाल में एडमिशन मिल रहा है। ये एक बड़ा फ़र्क आ गया है। और जैसा कि मैंने कहा भाई Mini India है, आप उसे इंडिया का एक अलग स्टेट मान सकते हैं, पहाड़ी स्टेट मान सकते हैं, जैसे हमारा उत्तराखंड या हिमाचल हो गया या जम्मू कश्मीर हो गया। और समझदारी अगर आप दिखाएंगे तो आप बहुत आसानी से अपने कॉलेज पहुंच सकते हैं। मतलब इंटर शायद फ़्लाइट्स फ्रॉम इंडिया आपको काठमांडू के लिए मिलेंगी, बट फिर काठमांडू से छोटी फ़्लाइट्स चलती हैं जो नेपाल की हर मेजर सिटी में जाती है। तो आपका कॉलेज कहीं पर भी हो, आप मोटा मोटी बाय एयर वहाँ पहुँच सकते हो। और फिर शायद लास्ट में आपको आधे से एक घंटा बस या टैक्सी में बैठना पड़ेगा। टोटल मिला के ना नेपाल में एग्जैक्टली ट्वेंटी टू मेडिकल कॉलेजेस हैं, एग्जैक्ट ट्वेंटी टू, जिसमें छः हैं जो कि नेपाल के ऑफिशियल सरकारी कॉलेज हो गए। आपने नाम सुना होगा BP Koirala, IOM, Patan, Nepali army institute. और इन सब में किसी में सौ सीटें हैं, किसी में बीस सीटें भी हैं। और जैसे कि जो एक national academy of medical science है, बहुत शानदार कॉलेज नेपाल का, उसमें सिर्फ पीजी होता है, जैसे हमारे पीजी चंडीगढ़ में होता है। और इसमें एडमिशन के लिए लोकल स्टूडेंट्स फाइट मारते हैं और इंटरनेशनल के लिए सेम। तो आपको मैं बताऊँ, नेपाल गवर्नमेंट ने एक तरह से ना एमआरपी दे रखा है सेवेंटी फाइव थाउजेंड डॉलर की फ़ीस का, to take from any foreign student. और एनी फॉरेन में इंडियन भी आते हैं, बाकी देश भी आते हैं, जो कि आज के डेट में बासठ तिरसठ लाख बन जाता है। बट नेपाल में हमेशा ध्यान रखिए, जो पहले तीन साल में सारी फीस ले ली जाती है और one third one third one third मोटा मोटी चलती है। तो ये छः मेडिकल कॉलेज में तो एडमिशन तकरीबन बहुत मुश्किल है, क्योंकि जो नेपाल के अपने बच्चे हैं वो फाइट मारते हैं। फिर भी हर कॉलेज में चार पांच सीटें अलोकेटेड हैं, बट उसके लिए आपको नेपाल का एंट्रेंस टेस्ट लेना पड़ता है, जो जिसे हम एम ई सी एग्ज़ाम कहते हैं, जो अक्टूबर नवंबर में होता है, इंडिया के एडमिशन्स होने के तकरीबन बाद। तो नेपाल इंडिया से ना तीन महीने पीछे चल रहा है फ़िलहाल, because of Covid delay. But by the time हमारा ये दो हज़ार तेईस का बैच पास होगा, तब तक उसका जो शेड्यूल है वो इंडिया वाले शेड्यूल से मैच हो चुका होगा। तो आपको मैं ये भी बता दूं कि कोविड का Nepal being a small country, उन्होंने पूरा कोविड में लॉकडाउन कर दिया था। और आप ये सोचिए कि अभी एक महीना पहले ही नेपाल के दो हज़ार बाईस बैच की क्लासेस स्टार्ट हुई हैं, लेकिन वो धीरे धीरे कैचअप कर रहे हैं। लेकिन जैसे इंडिया में हुआ था कि स्टार्ट लेट हुआ है, लेकिन वो पढ़ाएंगे ऐसे कि आपके चार साल वही तभी ख़त्म हो जाएंगे जब इंडिया टाइम में ख़त्म होंगे। तो ये आपको एडवांटेज मिल जाएगा, तो आपका जो टाइमिंग है वो नेक्स्ट वन के साथ मैच कर जाएगा। अब जो बाकी सोलह कॉलेज बचे ना इन छः सरकारी के अलावा, they are under two universities. एक फेमस है वहाँ काठमांडू यूनिवर्सिटी। जैसे इंडिया में एक होता है ना कि कॉलेज को एक यूनिवर्सिटी से एफिलिएट होना पड़ता है, तो वहाँ दो यूनिवर्सिटी हैं, Kathmandu university and Tribhuvan university.
Tribhuvan is technically a government university and Kathmandu University is also a private university. अब देखिए उसका हिंदुस्तानी बच्चे पे तो कोई फ़र्क या असर नहीं पड़ता है, बट मैं आपको ऑनेस्टली बताऊं, जब हम नेपाल गए हमने नेपाल के बच्चों से बात करी, सो नेपाल में थोड़ा ये चलता है कि जो नेपाल के लोकल लोग हैं they prefer to go to a college which is affiliated to Tribhuvan University, कि सर वो ना सरकारी यूनिवर्सिटी है। तो मैं कोई फ़र्क पड़ता है? कहते हैं सर बस फ़र्क तो नहीं पड़ता, बट कहीं तो जजमेंट करनी है ना। तो अगर हमको, जैसे मैंने उनसे पूछा, मुझे बच्चे मिले कि जब आप चॉइस फिलिंग करते हो अपने इंडिया की तरह, तो आप कैसे करते हो जब आपका एग्ज़ाम आप एमबीसी का ले लेते हो? तो सबने कहा कि सर देखिए एन एम एस में तो है नहीं सरकारी सीट, तो हमारी पहली पांच ऑप्शन बिल्कुल वही रहती है, आई ओ एम, बी पी कोइराला, हम इनको पहले भरेंगे, उसके बाद हम अपना पातन भरेंगे, नेपाली आर्मी भरेंगे और करनाली एकेडमी करनाली भर देंगे। मैंने ये पूछा, मैं कहा पाँच के बाद तुम्हारी ऑप्शन क्या रहती है, what do you prefer number six? Let me also tell you कि ये जो, अ, नेपाली बच्चों के लिए जो फीस होती है इन दी प्राइवेट कॉलेजेस, जो अगले सोलह कॉलेज की मैं बात कर रहा हूँ, ये फिक्स रहती है forty five thousand Nepali, forty five lakh Nepali rupees for the entire course, so about तीस लाख रुपए इंडियन करेंसी में। जैसा मैंने कहा कि फ़ॉरेन के लिए उन्होंने, हाँ, हमारे लिए वो बासठ लाख है, तो बेसिकली हमसे आधी फीस पड़ती है नेपाल का बच्चा जब अपने कॉलेज में पढ़ता है, और हम एक तरह से डबल दे रहे हैं, इसलिए उनके कॉलेज चाहते हैं कि हम जाएं। हम नहीं जाएंगे तो नेपाल के बच्चों को एडमिशन दे देंगे, पर उनको फीस आधी मिलेगी। तो चाहे त्रिभुवन यूनिवर्सिटी हो चाहे काठमांडू यूनिवर्सिटी हो, कॉलेज ये सारे प्राइवेट हैं, बट ये है कि दस कॉलेज हैं वो काठमांडू यूनिवर्सिटी से एफिलिएट है, so private college affiliated to a private university, whereas छः कॉलेज ऐसे हैं जो कि private college affiliated to a government university, जिसको हम त्रिभुवन यूनिवर्सिटी कहते हैं। तो famous Manipal college of medical science Bharatpur, जिसका Video बनाया था मैंने, सी एम एस भरतपुर, काठमांडू का famous Kathmandu school of medical science, Kathmandu medical college, Nepal medical college जो फिर से काठमांडू में ही है, बिरतनगर का बिरत मेडिकल कॉलेज, नेपालगंज का नेपालगंज मेडिकल कॉलेज, लुम्बिनी जिसका आपने Video हमारे चैनल पे देख लिया है, नोबल मेडिकल कॉलेज बिरतनगर, और देवदा जो देवदा में पड़ता है, they all ten college are under Kathmandu University. Whereas Tribhuvan के अंडर आ जाते हैं के I S T medical college जो कि ललितपुर मतलब काठमांडू में ही है, चितवन मेडिकल कॉलेज भरतपुर में जो हमने Video बनाया था कॉलेज ऑफ मेडिकल साइंस के साथ में है, पोखरा जहाँ पर मणिपाल भी है वहाँ पर, अ, गंदगी मेडिकल, गंदाकी मेडिकल कॉलेज है, फिर बीरगंज में है नेशनल मेडिकल कॉलेज, भैरवा जो कि एक तरह से गोरखपुर बॉर्डर से सबसे पास पड़ेगा, सनौली बॉर्डर से, उसमें है यूनिवर्सल मेडिकल कॉलेज, और फिर जानकी मेडिकल कॉलेज है जनकपुर में। तो ये जो छः कॉलेज हैं ये त्रिभुवन यूनिवर्सिटी से एफिलिएटेड हैं। सभी के अंदर तैंतीस परसेंट सीटें हैं वो फॉरेन के लिए।
रिजर्व्ड हैं। तो अब टोटल अगर सीटें देखोगे पूरे नेपाल में बाहर के बच्चों के लिए तो इट इज़ हार्डली 450 सीटें। पूरे नेपाल में कितनी सीटें हैं? 450 for all the foreign students. तो आप रफली मान के चलिए कि श्रीलंका के काफ़ी लोग जाते हैं वहाँ पढ़ने, कुछ पाकिस्तान से भी आ जाते हैं। सो इंडियन के लिए तो टोटल मिला के 300 सीटें हैं। जब रशिया का एक ही कॉलेज या किसी और कंट्री का एक ही कॉलेज हमारे यहाँ से सौ सौ बच्चे ले जाता है, यहाँ 300 बच्चे पूरे नेपाल में जाते हैं एक साल में। और शायद आपको इससे ये भी पता चलेगा कि नेपाल, देखिए जब खुल के हम बात करते हैं, जब हम, जो मैं शायद उसे पॉजिटिव ले सकते हो आप कि जब हम उज़्बेकिस्तान या कज़ाकिस्तान या किर्गिस्तान या भेजते हैं तो कॉलेज पे हमारा काफ़ी कंट्रोल रहता है, क्योंकि हम ही उनका पूरा बैच बना रहे हैं, सौ सौ डेढ़ सौ बच्चे भेज के एक बैच में। बट नेपाल में we are actually studying with Nepali students. तो एक क्लासरूम में सौ में से छियासठ बच्चे नेपाल के होते हैं और तैंतीस बच्चे सारे मिला के फॉरेन कंट्री के होते हैं, इसमें शायद पच्चीस इंडिया के होंगे, कोई शक की बात नहीं है। और ऐसा ही हर कॉलेज में होता है। तो इट्स तो हर हर कॉलेज में नेपाल का बच्चा है और वो फीस भी दे रहा है। तो हर कॉलेज का जो स्टैंडर्ड है, हर कॉलेज में खाना पीना सब कुछ, वो they have to give good quality. क्योंकि ऐसा नहीं है ना कि सिर्फ एक कॉलेज है जो सिर्फ इंडियन हिंदुस्तानी बच्चों के लिए खोल दिया गया है, जो किर्गिस्तान में खोल दिया गया था आईएसएम या एशियन, और जहाँ पर इंफ्रा की प्रॉब्लम थी। इसलिए नेपाल के किसी भी कॉलेज में ना इंफ्रा की प्रॉब्लम नहीं है, या खाने पीने की या हॉस्टल की, क्योंकि नेपाल के बच्चे भी तो पढ़ रहे हैं ना। तो आप क्वालिटी ऑफ नेपाल के प्राइवेट मेडिकल कॉलेज जो सोलह के सोलह है, इनको आप ये मान के चलिए कि जो इंडिया के अच्छे कॉलेजेस हैं, I will not say top, but India के जो अबव एवरेज है, क्योंकि इसमें नेपाल के बच्चे भी सिक्सटी सिक्स परसेंट हैं। तो जो बाकी अब्रॉड कंट्री है उसमें काफ़ी कंट्रियों में काफ़ी कॉलेज ऐसे होते हैं उसमें सिर्फ इंडियंस होते हैं। बेसिकली वो कॉलेज वो बैच ही इंडियंस के लिए बनाया जाता है। वो हॉस्टल भी हम कई बार मैं खुल के बोलता हूँ, हॉस्टल्स भी हमारे लोग ही जाके चलाते हैं। बट नेपाल में चूँकि सिक्सटी सिक्स परसेंट हर जगह नेपाली स्टूडेंट हैं हर कॉलेज में, तो खाना पीना ये सब तो इंश्योर कराया ही जाएगा अच्छा, क्योंकि नेपाल के बच्चों से थोड़ी ना उन्होंने पिटाई खानी है उनके पेरेंट्स से। और डेफिनेटली फिर फूड, जो नेपाली फूड अगर आप खाएंगे, मैं Video नहीं बनाया पर जो एक टिपिकल नेपाली थाली होती है उसमें चावल होता है, दाल होता है, रोटी होता है, एक सब्जी होता है, तीन चार तरह की चटनी होता है। हाँ, टेस्ट थोड़ा डिफरेंट होता है, लेकिन मोटा मोटी हमारे वेज की चिकन पनीर हमने जो भी खाया, मतलब each and every item is like us, like milk tea and all that जो आप खाते हो, मतलब मार्केटों में रफल लेज, लेज के पैकेट और कोका कोला पेप्सी ही मिलती है। तो गाड़ियाँ मैंने को बताया था। तो खाना पीना बिल्कुल इंडियन है, कोई सोचने की बात ही नहीं है। वीज़ा फ्री एंट्री है, पेरेंट्स कभी भी जाके मिल सकते हैं। लेकिन जैसा कि मैंने आपको कहा कि नेपाल के बच्चों के लिए फ़ीस कम है, तो आपको कई बार ऐसे ना वीडियोस या फ़ोन आएंगे कि फ़लाना कॉलेज में आपको साठ लाख से भी कम फ़ीस दी जा रही है, कहीं पचपन में आपको पैकेज ऑफ़र किया जा रहा है, कहीं पचास में। और मैं रिपीट कर रहा हूँ, ऐसा नहीं होता था तीन साल पहले, चार साल पहले, लेकिन जब से कोविड आया इंडिया में सीटें बढ़ गई और फिर भी देखिए नेपाल महंगा पड़ता है कंपेरेटिव टू अदर कंट्री। तो मार्केट में ना दो तरह के बच्चे होते हैं, या तो जैसे बिल्कुल सस्ता चाहिए सर बीस पच्चीस लाख का हमारा टोटल बजट है, तो फिर वो रशिया, उज्बेकिस्तान, कजाकिस्तान, किर्गिस्तान जाते हैं, या इंडिया में बच्चे पढ़ लेते हैं। क्योंकि अक्सर ऐसा होता है ना, जो साठ खर्च कर सकता है वो फिर पचहत्तर भी खर्च कर सकता है। तो उस वजह से नेपाल की मार्केट पिछले एक साल से थोड़ी डाउन हो गई है और इसलिए नेपाल के कुछ प्राइवेट कॉलेजेस आपको पाँच से सात लाख रुपए टोटल फ़ी पे डिस्काउंट भी दे रहे हैं, ताकि आपका जो टोटल पैकेज है हॉस्टल मिला के वो साठ लाख का पड़े। तो फिर सवाल ये उठता है कि सर साठ लाख हम नेपाल में दे रहे हैं, उसमें तो दो बच्चे हमारे पढ़ लेंगे उज्बेकिस्तान या किर्गिस्तान में। मैं वही कहता हूँ कि you have to understand कि नेपाल तो Mini India है और वो कंट्री फिर वो है, तो अगर आपको बाकी बजट कम है तो वहाँ भेजिए, लेकिन अगर आप अफोर्ड कर सकते हैं तो फिर लोग कहते हैं सर अफोर्ड कर ही सकते हैं तो इंडिया में पढ़ा लेते हैं, बिल्कुल ठीक। तो फिर नेपाल देखिए, लेट्स से अगर आपके दो सौ नंबर हैं, अब दो सौ मार्क्स में गया है, या तो आपको इंडिया में पचहत्तर लाख वाला बहुत ही बिलो एवरेज कॉलेज मिलेगा, यूपी के कुछ कॉलेज या हरियाणा के दो तीन कॉलेज, या जो मैं हमेशा बताता हूँ मध्य प्रदेश के नीचे वाले दो कॉलेज, या तो वो मिलेंगे, या फिर आप सवा करोड़ रुपये खर्च कीजिए, राइट। बट दो सौ नंबर ला के अगर आपको पैंसठ लाख के बजट में अच्छी पढ़ाई करनी है तो फिर नेपाल आपके लिए ऑप्शन होता है। तो हमेशा मैं ये समझाता हूँ कि एक ना मार्केट होती है जिसको हर कंट्री केटर करती है। तो आपका बजट पच्चीस ही लाख है जी और डॉक्टर बनना ही बनना है, तो फिर है ना हमारे पास Uzbekistan, Kyrgyzstan, Kazakhstan, Russia etcetera etcetera. लेकिन आप खर्च कर सकते हो पैसे, आप चाहते हो बच्चा कंफर्टेबली रहे, आप चाहते हो कि आप जब मर्जी बच्चे से मिलना चाह चले जाओ, बच्चा जब मर्जी मिलने आपसे आ जाए, कोई साल में एक विजिट की बंदिश ना हो, आप हर महीने चले जाओ, हर दो दो हफ्ते में चले जाओ, अफोर्ड कर सकते हैं, साठ पैंसठ लाख खर्च कर सकते हैं। इंडिया में ही फर्स्ट चॉइस थी हमारी, पर नंबर कुछ ज़्यादा कम आ गए हैं, लेकिन हम सवा करोड़ नहीं खर्च करना चाहते और सत्तर पचहत्तर लाख में उतना शानदार कॉलेज नहीं मिलेगा। तो ये जो वन फोर्टी से two hundred, two twenty rank number के बच्चे हो गए, उनके लिए Nepal becomes a very good option. Definitely अगर आप तीन सौ नंबर वाले हो तो भी देखिए जो मणिपाल पोखरा है वो तो बहुत ही शानदार कॉलेज है, या college of medical science Bharatpur का मैंने नाम लिया था। तो I am saying कि हम हमेशा ऐसे काउंसलर में यही कहता हूँ ना कि सबके लिए एक सोल्यूशन नहीं है। तो क्या नेपाल सबके लिए अच्छा है? नहीं। तो आपके पैसे नहीं हैं तो जोर मत मारो, आपके चार सौ नंबर आपको इंडिया में मिल जाएगा पचहत्तर लाख का अच्छा पैकेज, तो नेपाल में साठ बासठ तो फिर भी खर्च होने हैं ना, बिल्कुल ज़रूरत नहीं जाने की। तो अगर आपके एक सौ चालीस नंबर होने वाले हैं, एक सौ अस्सी नंबर होने वाले हैं, दो सौ दस नंबर आने वाले हैं, और हम देखते हैं कि आपको इंडिया में क्या सीट मिलेगी, then Nepal can be a good option for you. तो ये सब देखते हुए आप डिसीजन लीजिए, हमारी मदद चाहिए, आप हमारा नंबर जानते ही हैं, nine six four nine six four three three six two three two zero. मैं हमेशा आपसे कहता हूँ, देखिए मेरा समय ही मेरी कॉस्ट है, मैं अपनी फैक्ट्री तो चलाता नहीं हूँ, तो लोगों को शायद कभी बुरा लगता है, लेकिन हम एक मिनिमम दो हज़ार पाँच सौ रुपये चार्ज करते हैं बारह से पंद्रह बीस मिनट बात करने के लिए, और वो और वो समय बहुत होता है आपको एक बेसिक नॉलेज देने के लिए। वो ढाई हज़ार रुपये से हमारा कुछ नहीं होता, पर पर्पज़ यही रहता है ताकि हम उसी से बात करें जो थोड़ा सीरियस है, और जो ढाई हज़ार नहीं खर्च कर सकता फिर वो कल को जाके साठ लाख या सत्तर लाख कैसे खर्च करेगा। तो एक फ़िल्टर भी हो जाता है कि क्या बच्चे में एक्चुअली दम है प्राइवेट में पढ़ाने का, अगर ढाई हज़ार रुपये फ़िलहाल देने के लिए भी नहीं है to an expert. Okay, so best wishes, best of luck, bye bye.